जय श्री कृष्णा। आज के इस बहुत ही इम्पोर्टेंट सेशन में मैं Dr. Rajeshwar आप सबका स्वागत करता हूँ। और अभी-अभी हम बात कर रहे थे डॉक्टर DEEPA MAM से, जो कि दुबई से हमारे साथ जुड़ी है, और उनको मैं वही सवाल पूछना चाहूंगा कि डॉक्टर मैम, आज के टॉपिक के बारे में आपका क्या कहना है, जरा प्लीज बताइए।
जय श्री कृष्ण सर और जय श्री कृष्ण सभी को। सर, हमारा आज का टॉपिक जो आप लेने वाले हैं वो है बाउंड्रीज, अट्रैक्शन और distraction among teenagers, that is above the age of 12 years. ये टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है क्योंकि जो सोशल एनवायरनमेंट आजकल चल रहा है वो राइट इंफॉर्मेशन नहीं दे पा रहा है बच्चों को। तो as parents and as coaches ये हमारा फर्ज बनता है कि हम राइट इंफॉर्मेशन दें। We should arm them with the right knowledge and information so that they are able to make better choices in their life.
Thank you doctor, really appreciate, thank you for your sharing.
Thank you. जय श्री कृष्ण।
Doctor ma'am, एक और सवाल पूछना है, क्योंकि ये यहाँ के ज्यादातर पेरेंट के मन में ये सवाल है। जैसे मैंने बोला कि टीनेज बच्चों के साथ ना ये चीजें डिस्कस करते हैं कि बॉडी चेंजेस क्या हो रहे हैं, इमोशनल चेंजेस क्या हो रहे हैं, माइंड या, या माइंडसेट के चेंजेस क्या हो रहे हैं। तो बहुत सारे पेरेंट मुझे बोलते हैं कि अभी तो बच्चा छोटा है, उसे इससे दूर रहना, रखना अच्छा है, या अननेसेसरी हम आफत क्यों करें बच्चे को ये ऐसे टॉपिक पे डिस्कस करके। तो आपको क्या लगता है कि क्या सच में ये टॉपिक बच्चों को आजकल के पता नहीं है, और क्या हम सही तरीके से या राइट रिसोर्स से बात करना, इसके बारे में क्या कमेंट्स करना चाहोगे आप?
सर, मुझे ऐसा लगता है कि आजकल बहुत ज्यादा एक्सपोजर है सोशल मीडिया का। हम बताएं या ना बताएं, बच्चों को बहुत सी चीजें जो हैं, अम, अपना वीडियोस टिकटॉक से या और सोशल मीडिया से पता चल जाती हैं, अ, जो कि राइट नहीं है। तो इस, इस सिचुएशन में ये हमारा फर्ज बनता है कि हम उनके साथ बातचीत करें, उनको राइट इंफॉर्मेशन दें, जिससे कि उनकी जो अवेयरनेस है वो हाई लेवल की होएगी और वो उस चीज को उनको हेल्प करेगी कि वो आगे जो है सही तरीके का डिसीजन ले। तो ये मार्गदर्शन करना बहुत ही आवश्यक है इस टाइम में।
और डॉक्टर, क्या होगा अगर बच्चों को ये गाइडेंस माता-पिता या माता-पिता, जैसे मान लो अभी इस यहाँ पे तो हमने इनिशिएटिव लिया है कि बच्चों को इन मुद्दों के बारे में बताएंगे, क्या चेंजेस हो रहे हैं, क्या डायनामिक्स आ रहे हैं, बॉडी चेंजेस क्या हो रहे हैं, कहाँ सच्ची इंफॉर्मेशन मिलेगी, कहाँ गलत मिलेगी, इन बारे में हम तो बोल्डली बात कर रहे हैं। इनफैक्ट हमारे पैनल पे एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर भी आ रही है जो बच्चों को इसके बारे में गाइड करेगी। आपको क्या लगता है कि अगर मा-, कोई माता-पिता, अ, अपने बच्चों को ये बातें नहीं बताएंगे तो क्या बच्चों को दूर रख पाएंगे? यानी वो बिल्ली होती है ना, आंख बंद करके दूध पीती है। क्या ऐसा किस्सा हो रहा है या फिर आ, मैं और भी थोड़ा आगे बढ़ के ये बात करना चाहूंगा कि कई बार माता पिता समझने में भूल करते हैं, ऐसा मेरा अनुभव है। मैं आपका अनुभव भी जानना चाहूंगा कि बच्चे कितने बड़े हो गए और कितने समझदार हो गए। आप खुद दो टीनेज बच्चों की माता हो और आप स्वयं एक क्वालिफाइड डॉक्टर हो, तो आपका क्या एक्सपीरियंस है इसके बारे में, प्लीज बताइए।
सर मेरे घर में भी दो टीनेज बच्चे हैं जिनके पास बाहर से भी काफी इंफॉर्मेशन आती है ऑन टॉपिक्स जो हम पहले सोचते थे कि उनको पता नहीं है, बट उनके उनको सब ज्ञान है, because जिस तरीके का मूवीज वो देख रहे हैं, जिस तरीके के सीरीज नेटफ्लिक्स पे चल रहे हैं, जिस तरीके का भी माहौल बना हुआ है, ये उन, जो है गलत इंफॉर्मेशन दे रहा है या अधूरी इंफॉर्मेशन उनके पास जा रही है। तो ये हमारा कर्तव्य बनता है एज पेरेंट्स, एज कोचेस, जो भी वेरीफाइड सोर्स है, जैसे कि आ, सोहम गुरुकुल के पास डॉक्टर हैं जो इस एजुकेशन के लिए स्पेशलिस्ट है, जो स्पेशली इस सेशन के लिए आकर के अवेयरनेस क्रिएट करते हैं, वो राइट इंफॉर्मेशन देंगे बच्चों को, एक्सप्लेन करेंगे कि what are the boundaries, what is distraction, attraction, और ये हमारी उम्र जो होती है वो राइट है किस चीज के लिए, कि हमको करियर बनाना है या हमें अपने बारे में सोचना है या इन सब चीजों के बारे में जो वक्त के साथ ही अच्छी लगती हैं। तो जो राइट इंफॉर्मेशन है वो राइट सोर्स से आए, कंप्लीटली आएगी, तो वो एक तरीके का हथियार बनेगी, पॉजिटिव हथियार बनेगी बच्चों के लिए कि वो आगे चल करके उन्हें मालूम रहेगा कि उनके लिए क्या सही है और क्या गलत है और उन्हें कैसे आगे बढ़ना है। तो I feel वो अलग ही कॉन्फिडेंस होएगा उन बच्चों में जो सेशंस अटेंड करेंगे और अपनी नॉलेज बढ़ाएंगे।
Thank you doctor. एक आखिरी सवाल, फिर मैं मेरे सेशन को आगे बढ़ाता हूँ। I feel I am feeling really blessed कि आ, मैं पेरेंट के साथ बात करने आ गया और आप जैसे एक डॉक्टर आज हमारे सेशन में उपलब्ध है।
ji sir.
तो एक आखिरी सवाल, दो कंट्रीज के बारे में मैं पूछना चाहूंगा आपको।
जी सर।
एक तो इंडिया, दुबई। आपने बहुत सारा समय इंडिया में भी बिताया है, दुबई में बिताया है और आप यहाँ भी आते रहते हो, देखते रहते हो। रिसेंटली आप मुंबई में भी एक सेशन के लिए आई थी, दिल्ली में आपका आना जाना रहता है और आपकी बहुत सारी फैमिली इधर भी है, तो आप दोनों कंट्रीज के कल्चर से अवेयर हो। तो हम अभी जो ये इन अवेयरनेस प्रोग्राम ले रहे हैं, है ना, ये ले रहे हैं बारह साल और वहां से आगे के बच्चों के लिए। आपको क्या लगता है इंडिया में या दुबई में आ, क्या सही एज होगा, या हमारा ये विचार, आपका फ्रैंक ओपिनियन मैं आपसे लेना चाहूंगा, कृपया बताइएगा।
सर, आजकल ना बाउंड्रीज बहुत ही धुंधली हो गई हैं बहुत सी चीजों के मामले में इंटरनेट के आने से, क्योंकि हर जगह इंफॉर्मेशन अवेलेबल है at the click of the button. तो चाहे बच्चे यहाँ के हों या फिर इंडिया में हैं, उनके पास वही सेम नॉलेज है जो कि इजीली अवेलेबल है इंटरनेट पे। यहाँ पे भी वही चैलेंजेस पेरेंट्स फेस करते हैं टीनेज में, जो कि वहाँ पे भी फेस होते हैं, कोई भी सिटी होए। आजकल तो सिटी का भी अंतर नहीं है कि आप मेट्रोपॉलिटन में हैं या टीयर टू या टीयर थ्री सिटी में हो, because the information is available at the click of a button. तो ये मतलब हमारा कर्तव्य बढ़ गया है एज पेरेंट्स कि हम राइट नॉलेज दे बच्चों को और वो आगे उस तरीके से बढ़े कि जिनमें उनके पास करेक्ट इंफॉर्मेशन है जो राइट सोर्स से आ रही है। और ये जो है, जो इयर्स ऑफ एक्सपीरियंस होता है जिन डॉक्टर्स के पास या जो कोचेज इस फील्ड में काम कर रहे हैं, जिन्होंने बहुत केसेस किए हैं, जिनको साइकोलॉजी समझ में आती है कि आजकल क्या हो रहा है और क्यों करा जा रहा है और सब जगह पे बच्चों को ही टारगेट किया जा रहा है, चाहे कोई एडवर्टाइजमेंट हो या इवन सीरियल्स हो या नेटफ्लिक्स की जितनी सीरीज है, जो दिखाया जा रहा है वो एक्चुअल में वास्तविकता नहीं है। तो ये हमारा बहुत बड़ा फर्ज बन जाता है कि हम अपने बच्चों को जो है सही इंफॉर्मेशन दें, और इसके लिए ऐसे सेशंस जो हैं बार बार होने चाहिए ताकि ये बच्चों के सबकॉन्शियस में बिठा दिया जाए कि आपको किस रास्ते पे चलना है और उससे आपको क्या लाभ होगा।
एज पे एक बार टिप्पणी कर दीजिए डॉक्टर। हमने बारह सोचा।
सर मेरे हिसाब सर मेरे हिसाब से तो आज की डेट में टीनेज जो है थर्टीन से नहीं हो तो जैसे ही बच्चा डबल डिजिट में पहुंच रहा है उसकी इंफॉर्मेशन की अवेयरनेस बहुत ज्यादा हो गई है, स्पेशली पोस्ट कोविड, जिसमें कि बच्चों को गैजेट की एक्सेस बहुत इजी हो गई है।
Thank you doctor, thank you, thank you, thank you, my sincere gratitude to you कि आपने आपका एक्सपीरियंस और दोनों साइड से, यानी चाहे वो इंडिया और दुबई हो, हो चाहे एज ए डॉक्टर हो या एज ए टीनेजर, टीनेज बच्चों की माँ हो या COACHING फील्ड से रिलेटेड प्रोफेशनल हो।